आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है कि हमें एक फ्लोरल फार्मूला को ढूंढना है एक फ्लावर के लिए, जिसका डिस्क्रिप्शन हमें यहाँ दिया है। देखिए यहाँ पर हमें सबसे पहले तो यही जान लेना चाहिए कि फ्लोरल फार्मूला में क्या-क्या आता है। तो सबसे पहले तो हम जो अगर शुरू करते हैं तो हम ब्रैक्टिएट या ई ब्रैक्टिएट को लिखते हैं, यानी कि हमारे फ्लावर में ब्रैक्ट्स होती हैं कि नहीं। ब्रैक्ट्स क्या होती हैं, मान लीजिए ये हमारा यहाँ पर एक फ्लावर है, ये हमें पता है ये इसकी सेपल्स होती हैं, यहाँ पर इसके आ गई पेटल्स, ये आ गए यहाँ पर गाइनोशियम और ये हमारे एंड्रोशियम, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ जब हमें पता है जो स्टॉक है हमारे, स्टॉक ऑफ द फ्लावर, यानी कि जो डंठल है हमारे फ्लावर की, उसके पास आपको छोटे से ऐसे लीफ लाइक स्ट्रक्चर दिखेंगे सेपल के नीचे, तो इन्हीं को हम कहते हैं ब्रैक्ट। ये इनका काम होता है कि जो हमारे फ्लावर बड होती है उसको ये प्रोटेक्ट करता है जब वो बड फॉर्म में होती है, यानी कि जब जो पेटल्स हैं वो खुली ना हो, सेपरेट ना हुई हो। तो ये तो हो गई ब्रैक्ट्स। अब ब्रैक्ट्स का प्रेजेंट होना उसे हम बोलते हैं ब्रैक्टिएट, और नहीं होती हैं तो हम लिख देते हैं ई बी आर, यानी कि ई ब्रैक्टिएट। तो ये हम पहले शो करते हैं, फिर इसके बाद हम शो करते हैं, फिर इसके बाद हम शो करते हैं हमारा जो फ्लावर है उसका क्या सेक्स है, यानी कि वो फीमेल है या फिर वो मेल है या फिर वो bisexual है, तो हम यहाँ पर ये डिनोट करते हैं। इसके बाद हमारा आ जाता है कि हमारे फ्लावर की कैसी सिमेट्री है, यानी कि वो actinomorphic है या जाइगोमॉर्फिक है। actinomorphic के लिए हम ये वाला आइकन यूज़ करते हैं और जाइगोमॉर्फिक के लिए हम ये वाला आइकन यूज़ करते हैं। इसके बाद आ जाता है हमारा के सी ए जी। के सी ए जी क्या होता है? कैलिक्स। कैलिक्स के बाद आ जाता है कोरोला। कोरोला क्या होती है हमारी? कोरोला होती है हमारी पेटल्स, कैलिक्स होता है हमारा सेपल। और इसके बाद आ जाता है एंड्रोशियम। एंड्रोशियम क्या होता है? एंड्रोशियम होता है हमारा स्टेमन। स्टेमन में क्या आता है? एंथर और फिलामेंट। तो ये हो गया एंड्रोजन। और ये जो है हमारा, ये है गाइनोशियम, एंड्रोशियम, गाइनोशियम। तो ये हमने यहाँ पर देख लिया। अब देखिए हमें यहाँ पर दिया है जो हम उसको यहाँ पर नोट कर लेते हैं। हमें सबसे पहले बता रहा है कि ये bisexual प्लांट है, तो हम यहाँ पर bisexual का आइकन लिख देंगे। फिर इसके बाद ये कह रहा है actinomorphic, तो हम यहाँ पर इसे actinomorphic शो कर देते हैं। फिर हमारा कह रहा है ये कि सेपल्स फाइव हैं, तो हम के के आगे यहाँ पर नीचे लिख देंगे सबस्क्रिप्ट में फाइव।
अब इसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पर इसने दिया है twisted aestivation. तो देखिए twisted aestivation का मतलब होता है कि जो सेपल्स होती हैं, सेपल्स ये हमारी इन द ट्विस्टेड फॉर्म है, यानी कि इनका जो अरेंजमेंट है वो ट्विस्टेड फॉर्म में है। तो आप देख सकते हैं ये हमारे twisted aestivation हो गई है। ये हम ऊपर से देख रहे हैं, साइड से आप देखेंगे तो ये हमें कुछ ऐसा दिखाई देगा। तो समझ ही रहे होंगे आप यहाँ पर ट्विस्टेड का मतलब क्या है। तो ये कह रहा है कि जो सेपल्स हैं वो twisted aestivation में है, पर हम हमारे फ्लोरल फॉर्मूला फॉर्मूला में एस्टिवेशंस नहीं दिखाते हैं, तो इसलिए हम इसे डिनोट नहीं करेंगे। इसके बाद आ जाता है पेटल्स फाइव। तो कोरोला जो है वो है हमारी फाइव, तो हम यहाँ फाइव लिख देंगे। ये कह रहा है valvate aestivation, तो valvate aestivation में कोई ओवरलैपिंग नहीं होती है, यानी कि कोई ट्विस्टिंग ओवरलैपिंग नहीं होती है, ये एक ही ऐसे रहती है। यानी कि मान लीजिए अगर आप इसे एज अ थ्री डी आप अगर इसे कर सकते हैं, देख सकते हैं, तो यहाँ पर आप देखिए ये हमारे यहाँ पर गाइनोशियम निकला, तो ये हमारी बेसिकली ओवरलैप नहीं कर रहे हैं जो भी हमारी पेटल्स हैं, तो इसलिए हम इसे कहते हैं वॉल्वेट। यहाँ पर हम इसे शो नहीं कर सकते, तो इसलिए यहाँ पर हम इसे रहने देंगे। फिर आ जाता है stamens सिक्स, तो ये कह रहा है कि जो हमारे एंड्रोशियम है वो है सिक्स। ओवरी जो है वो tricarpellary है, यानी कि तीन कार्पल्स यहाँ पर ओवरी के अंदर हैं, तो ओवरी हमारी गाइनोशियम होती है, तो यहाँ पर हम लिख देंगे थ्री। अब ये कह रहा है syncarpous, सिन का मतलब होता है फ्यूज्ड, तो यहाँ पर ये कह रहा है कि जो ये कार्पल्स हैं तीन, ये यूनाइटेड हैं, फ्यूज्ड हैं, तो हम यहाँ पर इसको एज अ इन ब्रैकेट्स रख देंगे। ब्रैकेट का मतलब हो जाता है कि ये यूनाइटेड है। फिर ये कह रहा है superior, तो superior ओवरी हमें पता है, जो मान लीजिए ये हमारा यहाँ पर थैलेमस है, यहाँ पर हमारा ये ओवरी रखी है, ये ऊपर हमारे स्टिग्मा और स्टाइल है, तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पर ये superior ओवरी कहलाती है, क्योंकि जो भी हमारे फ्लोरल पार्ट हैं, यानी कि जो हमारे यहाँ पर पेटल्स हैं, ये पेटल्स हमारे जहाँ पर ओवरी अटैच्ड है, यहाँ पर ओवरी अटैच्ड है, इससे नीचे ये यहाँ से ओरिजिनेट हो रहे हैं। ये हमारे यहाँ पर मान लीजिए स्टेमन है, तो आप देख सकते हैं जो पॉइंट ऑफ अटैचमेंट है हमारे ओवरी का, वो इनके पॉइंट ऑफ अटैचमेंट से काफ़ी ऊपर है, इसलिए ये कहलाती है superior ओवरी। तो हम इसको डिनोट करते हैं ऐसे, हम यहाँ पर एक बार बना देंगे, इसका मतलब है कि ये इस बार के ऊपर बैठा है, यानी कि ये superior है। अगर ये इंफीरियर ओवरी होती तो हम इसे ऊपर बार बनाते, तो इसका मतलब ये इस बार के नीचे है, यानी कि इंफीरियर है। तो ये हमने यहाँ पर ऐसे शो कर दिया। अब हमें यहाँ पर दिया है trilocular, तो देखिए trilocular मतलब जो लॉक्यूल्स होंगे उनमें तीन डिविजन्स होंगे, तो हम इस चीज़ को भी हमारे फ्लोरल फार्मूला में नहीं डिनोट करते, तो इसे भी हम कर देंगे इग्नोर। और ये है axile placentation.
यानी कि जो प्लेसेंटा है, जो हमारे सीड्स लगेंगे वो एक्साइल प्लेसेंटेशन में है। तो एक्साइल प्लेसेंटेशन क्या होती है, ये हम यहाँ पर ऐसे बना देंगे और सीड्स जो है वो हमारे यहाँ ऐसे लगे होंगे। तो ये हो गया हमारा एक्साइल प्लेसेंटेशन। तो हम इसको भी यहाँ पर शो नहीं करते। तो हमारा आंसर यहाँ पर क्या बन गया, आंसर यहाँ पर हमारा ये फॉर्मूला बन जाएगा जो यहाँ पर मैंने आंसर इन बॉक्स किया है। तो हमारा आंसर बना यहाँ पर, ये bisexual के लिए है, ये actinomorphic के लिए है। हमारे पास पांच यहाँ पर क्या है, सेपल्स हैं, पांच यहाँ पर हमारे पास पेटल्स हैं। एंड्रोशियम जो है यानी कि जो स्टेमन्स हैं वो हमारे पास सिक्स हैं, और जो गाइनोशियम है यानी कि ओवरी, ये हमारी superior ओवरी है और इसके पास यूनाइटेड तीन कार्पल्स हैं। तो ये हमारा बन जाता है आंसर। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।